सभी को मेरा बहुत बहुत नमस्कार। मैं Durgesh Yadav, CEO founder of DS platform. कैसे हैं आप सभी आईटीआई स्टूडेंट? I hope आप सभी मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। और इससे पहले हम सब चीज़ बता चुके थे फिटर किसे कहते हैं, ठीक है ना। फिटर में कुल आपका आईटीआई में कुल कितने ट्रेड है, ठीक है ना। फिटर आप कर रहे, आईटीआई कर रहे हैं फिटर ट्रेड से, तो आप क्या कहे जाएंगे? आप जिस ट्रेड में चले जाएंगे उस ट्रेड के नाम से आप जाने जाएंगे। पाइप फिट पाइपलाइन में चले गए तो पाइप फिटर कहलाएंगे। अभी आप जनरल फिटर है, अभी आप कोई फिटर नहीं है, ठीक है। अब हम आपके सिलेबस का ट्रेड थ्योरी का पहला चैप्टर स्टार्ट करते हैं, safety. और safety में कितना चीज पढ़ना है वो चीज एक ओवरव्यू देख लेते हैं। और यह वीडियो, ठीक है, यह वीडियो में हम लोग क्या-क्या समझने वाले हैं वो चीज को समझते हैं। सबसे पहले हम जो ये safety पढ़ेंगे ये व्यावसायिक सुरक्षा को पढ़ेंगे और ऑक्यूपेशनल safety को पढ़ेंगे। Safety बहुत टाइप के होते हैं, रोड पर चलते हैं वहां भी safety अपनाते हैं, मेडिकल लाइन में safety अपनाया जाता है तो उसका safety कुछ अलग है, रूल है। हमारे जो अभी safety हम जो अभी पढ़ेंगे, जो कंपनियों में safety लगती है, व्यवसायिक सुरक्षा, आपके ट्रेड से जो रिलेटेड सुरक्षा है उसी के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। आप किसी भी ट्रेड से बिलोंग करते हैं, या फिटर है या इलेक्ट्रिशियन है या डीजल मैकेनिक है, या आप आईटीआई के किसी भी ट्रेड से बाबू बिलोंग कर रहे हैं ना, आप आईटीआई के किसी भी ट्रेड से बिलोंग कर रहे हैं तो यह safety चैप्टर जरूर आपको पढ़ना होगा, ठीक है। और यह हम चैप्टर एक सिर्फ और सिर्फ फिटर ट्रेड को लेकर नहीं, एक कॉमन सिलेबस बनाया है जो कि कॉम्पिटेटिव एग्जामों में अधिकतर क्वेश्चन उठते हैं और आपके सिलेबस जो एनुअल एग्जाम होता है वहां भी इससे रिलेटेड बहुत ज्यादा क्वेश्चन उठते हैं, ठीक है। तो आइए समझते हैं कि इस safety चैप्टर में क्या-क्या हमको पढ़ना है। सबसे पहले तो हमको जानना है कि safety है क्या, व्हाट इज safety. उसके बाद टाइप्स ऑफ safety के बारे में जानना है। उसके बाद general safety precaution, general safety precaution के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। उसके बाद Accident के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद कॉज ऑफ Accident, Accident का कारण कुछ अलग भी कारण हो, होता है, अदर कॉज ऑफ Accident. उसके बाद फर्स्ट एड के बारे में हम लोग जानेंगे इसमें, ठीक है। पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट के बारे में जानेंगे जिसको हम शॉर्ट में पीपीई कहते हैं। उसके बाद फायर के बारे में पढ़ेंगे, फायर एक्सटिंग्विशर के बारे में समझेंगे। उसके बाद safety साइन के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन प्रोसेस के बारे में समझेंगे। उसके बाद फाइव एस सिस्टम के बारे में समझेंगे। तो इतना हमारा सिलेबस है फर्स्ट चैप्टर में safety में, ठीक है ना। और इस वीडियो में हम क्या-क्या कवर करने वाले हैं, आज के क्लास में हम लोग क्या-क्या कवर करने वाले हैं वो चीज मैं आपको बता दे रहा हूं। आज के क्लास में हम ये safety से लेकर और अदर कॉज ऑफ Accident तक कवर करने वाले हैं, ठीक है ना। अगला जो मेरा क्लास रहेगा, जो हमारा लेक्चर, ये हमारा safety का लेक्चर वन हो जाएगा, ठीक है ना जी। लेक्चर वन, safety का लेक्चर वन, जिसमें हम लोग कवर करेंगे safety क्या है, Safety कितने टाइप के होते हैं, जनरल safety प्रिकॉशन क्या है, Accident क्या है, और कॉज ऑफ Accident क्या, उसके बाद अदर कॉज ऑफ Accident, है ना, इतने चीज को कवर करने वाले हैं। उसके बाद आपको जो सेकंड लेक्चर आएगा, फर्स्ट एड क्या होता है, ठीक है ना, फर्स्ट एड का ज्ञान, प्राथमिक चिकित्सा का ज्ञान क्या है, एबीसी क्या है, उसके बाद पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट क्या है, उसके बाद फायर क्या है, आग, आग कितने टाइप के होते हैं, टाइप्स ऑफ फायर, इन चीजों के बारे में पढ़ेंगे तो लेक्चर हमारा टू, और उसके बाद हम ये सब पढ़ेंगे तो ये लेक्चर थ्री और फोर, इसमें चार लेक्चर बनेंगे, lecture one, lecture two, lecture three और लेक्चर फोर। इसमें टोटल कितने लेक्चर बनेंगे, चार लेक्चर बनेंगे, ठीक है। तो बिना देरी किए हम स्टार्ट करते हैं, अपने सिलेबस की तरफ चलते हैं। मेरा फर्स्ट क्या है, safety. What is safety, safety क्या है, what is safety, सुरक्षा क्या है भाई, समझते हैं। देखिए safety क्या है, किसी भी खतरा से बचने के लिए जो भी हम उपकरण पहनते हैं, जैसे आप रोड पे चल रहे हैं, Accident हो जाएगा तो उसके लिए हम safety अपनाते हैं, हेलमेट पहनते हैं, हेलमेट पहनते हैं ना। चाहे आप किसी आ, कहीं कंपनी में काम कर रहे हैं तो सर पर देखते हैं कि सर पर गिरने का कोई संभावना रहता है तो वहां safety बचने के लिए हेलमेट पहन लेते हैं ताकि कोई चीज गिरे ऊपर से ना ठीक गिरे तो हेलमेट पर गिरे, हमारा सर बचा रहे, ठीक है। तो इस चीज को उसी को हम safety कहते हैं। आइए समझ लेते हैं। किसी भी अनचाही एवं अनजाने से होने वाली दुर्घटना से बचने वाली प्रक्रिया एवं व्यवस्था को ही सुरक्षा कहते हैं। समझ में आ रहा है, ठीक है। क्या कहते हैं उसको, सुरक्षा। इसको दूसरे शब्दों में इसका डेफिनेशन ऐसे भी हो सकता है कि सुरक्षा एक क्रिया है जो हमारे सभी कार्यों को ऐसे नियंत्रित और व्यवस्थित करती है जिससे हम स्वयं दुर्घटना से बच जाते हैं और अन्य को भी इस संकट से सुरक्षित रख सकते हैं। हम तो खुद बचते ही हैं यदि safety से अपने साइड में चले, safety से चले, ठीक है ना, हमारे गाड़ी में प्रॉपर ब्रेक रहे, ठीक है ना, तो हम तो अपने safety से बचेंगे, दूसरे को भी बचाएंगे। अब हमारी गाड़ी में ब्रेक नहीं, आगे वाला का गाड़ी में ब्रेक ही है और वो पूरा safety के साथ है और हम safety में ना आए तो हम उसको भी ठोकेंगे तो उसको भी चोट लगेगा ही, ठीक है ना। तो ये चीज हमारा अपना भी सुरक्षा हम कर सकते हैं, दूसरे का भी safety अपना कर दूसरा का भी सुरक्षा कर सकते हैं। ये चीज समझ में आया। नेक्स्ट पॉइंट पर बढ़ते हैं। अब टाइप्स ऑफ safety के बारे में समझ लेते हैं। टाइप्स ऑफ safety, सुरक्षा के प्रकार। फर्स्ट पर्सनल safety होता है, व्यक्तिगत सुरक्षा। दूसरा मशीन safety, मशीन सुरक्षा। तीसरा वर्कशॉप safety, वर्कशॉप सुरक्षा।
इसके बारे में एक एक करके आप समझते हैं। फर्स्ट हमारा आता है पर्सनल safety में क्या होता है। तो व्यक्ति जो अपने बचाव के लिए जो भी उपकरण पहनता है, जो भी क्रिया करता है, वो क्या कहलाता है? Personal safety. जैसे जैसे बिना जूता पहने वर्कशॉप में प्रवेश नहीं कर रहे, अपना खुद का सुरक्षा करेंगे। बिना, यदि वर्कशॉप में, ठीक है ना, बिना जूते के चल जा रहे हैं और कोई कीलोल, बहुत सारा वहाँ कटिंग टूल्स गिरा रहता है, कटिंग टूल्स, और कुछ हल गया पैर में, ठीक है, तो फिर हम ही को नुकसान पहुंचेगा। यदि उड़ने वाले पदार्थ का खतरा हो तो चश्मा आवश्यक पहने। जैसे कोई धूल कर उड़ रहा है, बहुत सारे कटिंग होती है तो चिप्स वगैरह उड़ते हैं, है ना, तो वहाँ धूल कर उड़ रहा है तो यदि वहाँ खतरा का है तो चश्मा पहन कर जाए। अंगूठी, घड़ी वगैरह ना पहने क्योंकि यह मशीन के घूमने वाले पार्ट्स में फंस सकते हैं। कितने लोग अंगूठी, घड़ी वगैरह पहन लेते हैं। अंगूठी पहनने से तो बहुत ज़्यादा नुकसान है ही, चाहे आप किसी कंपनी में वर्क कर रहे हैं, जैसे कार और बना रहे हैं, अंगूठी पहनकर अपना काम कर रहे हैं, आपका अंगूठी से स्क्रैच हो जाएगा। देखिएगा अक्सर आप आफ्टर आईटीआई के बाद जाइएगा किसी कंपनी में काम करने, एज लाइक सुजुकी हो गया, हीरो हो गया, तो वहाँ जब जाइएगा ना तो अंगूठी हटा देगा आपका, ये सब चैन वैन वगैरह पहने रहिएगा तो उसको हटवा देगा सब, ठीक है। तो वहाँ ये सब पहन कर नहीं जाना चाहिए, इससे क्या चीज होगा कि वो स्क्रैच नहीं होगा उसके गाड़ी पर, ठीक है। और आपको भी safety रहेगा कि आपका अंगूठी से फंस सकता है, हो सकता है तार में ही फंस जाए अंगूठी आपका, ठीक है। और घड़ी पहने तो घड़ी भी फंस सकता है मशीन पार्ट्स में, तो इसलिए वो चीज खराब है, ठीक है ना। अब अनुपयुक्त और बिना आराम वाली ड्रेस के साथ साथ अनुपयुक्त स्थिति या मुद्रा से वर्कशॉप में दुर्घटना हो सकती है। अब ढीला ढाला कपड़ा पहन लिए, ठीक है ना, ढीला ढाला कपड़ा पहन लिए, बिना काम के टाई लगाकर चल गए और टाई पता चला मशीन में फंस गया, घींच लिया, तो आपका गया काम, गए काम से ना। तो इसलिए बेकाम वाला कपड़ा ना पहने, बेकार वाला चीज वहां ना करे, ठीक है। ये पर्सनल safety हो गया। नेक्स्ट बढ़ते हैं, मशीन safety क्या है। मशीन safety के बारे में समझते हैं। मशीन सुरक्षा क्या है, देखिए मशीन सुरक्षा क्या है इसको समझते हैं। देखिए मशीन जब हम चलाते हैं तो सबसे पहले हम चेक कर लेंगे कि मशीन सही है कि नहीं, सही से चल रहा है कि नहीं, ठीक है ना, उसमें प्रॉपर गार्ड लगा है कि नहीं, ये सब चीज हम चेक करते हैं। मशीन गार्ड वाली लगी मशीनें खराब, मेंटेनेंस अनुपयुक्त, एडजस्टमेंट इत्यादि कारणों से दुर्घटना हो सकती है। खराब है, मेंटेनेंस सही समय से उसको नहीं किया जा रहा है तो वो दुर्घटना हो ही सकता है, ठीक है। नुकीले एवं तेज धार वाले टूल्स एवं जॉब की दुर्घटनाओं के कारण हो सकती है।
नुकीले एवं तेज धार वाली टूल्स जो होती है, जॉब की दुर्घटनाओं के, जॉब जॉब भी दुर्घटनाओं के कारण हो सकती है। जैसे मान लीजिए कोई जॉब हो गया, नुकीला है और आप वर्क करते समय आपके पैर पर गिर गया, ठीक है, तो चुभ जाएगा पैर में, फिर आपको नुकसान पहुंचाएगा। किसी भी कार्य के लिए उपयुक्त टूल और मशीन का प्रयोग करना चाहिए। हम लोग क्या करते हैं ना, कितना बार जबरदस्ती करते हैं, वहां वो टूल नहीं लगेगा। जैसे रिंच मान लीजिए वहां वो नहीं लगेगा तो फिर उसमें पेचकस लगा होगा कि हम नट को खोलने की कोशिश करते हैं, है ना। तो जहां जो यूज होने वाला है उसी टूल का यूज कीजिए, अन्यथा क्या करिए, छोड़ दीजिए। जो आपका वहाँ टूल यूज होने वाला उसी टूल का यूज कीजिए, अन्यथा उसको छोड़ दीजिए। बहुत लोग क्या करते हैं कि जबरदस्ती करने लगते हैं, ठीक है ना, जबरदस्ती करने लगते हैं तो वो आपको घटना, ठीक है ना, वो दुर्घटना कर देगा, ठीक, Accident हो सकता है उससे। तो आवश्यकता अनुसार, अगला पॉइंट है, आवश्यकता अनुसार मशीन का लुब्रिकेशन समय समय पर करते रहना चाहिए। लुब्रिकेशन समय अनुसार हम उसको लुब्रिकेशन, जैसे कोई चीज कटिंग कर रहे हैं या मशीन में लुब्रिकेशन मतलब मोबिल वगैरह हमेशा समय अनुसार डालते रहना तो मेंटेनेंस में खराबी होगी, ठीक है। तो ये हो गया मशीन safety, ओके। अब आता है workshop safety. Workshop safety, workshop safety क्या है? तो वर्कशॉप में दो मशीन के बीच समुचित जगह होना चाहिए। दो मशीन लगा रहे हैं ना, तो उसके बीच में गैप होना चाहिए, समुचित होना चाहिए, ताकि कोई भी वर्कर, एक वर्कर उधर कर रहा है, एक वर्कर इधर कर रहा है काम, ठीक है ना, तो दोनों में टकराए नहीं। नहीं तो पता चला एक वर्कर इधर बगले में खड़ कर रहा है, एक वर्कर इधर, इधर से ही निकला तो इधर से ही निकला, टकराया दो तब तक इसे मशीन में फंस गया, इस तरीका से, ठीक है। ज्वलनशील पदार्थों को असुरक्षित स्थानों पर रखने से गंभीर दुर्घटना हो सकती है। जो ज्वलनशील पदार्थ होते हैं जैसे एज लाइक पेट्रोल, डीजल, ठीक है ना, तो ये सब और बहुत सारा पेंट भी होता है, तो उसको ज्वलनशील पदार्थों को असुरक्षित स्थानों पर जब हम रखते हैं तो उसे गंभीर दुर्घटना हो सकती है। हो सकता है आग लग जाए उसमें, ठीक है ना, उसके लिए स्पेशल जगह बनाया जाता है, वहां ले जाके रखेंगे, ठीक। वर्कशॉप, वर्कशॉप के हमेशा गैंगवे में चलना चाहिए। वर्कशॉप को हमेशा कहाँ चलना चाहिए? गैंगवे में चलना चाहिए। वर्कशॉप को नहीं, वर्कर को। वर्कर को वर्कशॉप में हमेशा गैंगवे में चलना चाहिए। गैंगवे बना रहता है आने जाने के लिए, ठीक है ना, ठीक है ना। वर्कशॉप में गैंगवे बना रहता है आने जाने के लिए, तो उसमें ही चलना चाहिए। कितने लोग क्या करते हैं, मशीनों के साइड साइड से, ठीक है ना, यहाँ मशीन लगी हुई है, यहाँ मशीन लगी हुई है, यहाँ मशीन लगी हुई है और गैंगवे यहाँ बना है, ठीक है ना। तो कितना यहाँ वर्कर रहते हैं ना, इस तरीका से गैंगवे इस तरीके से बना रहता है। कितना वर्कर रहते हैं ना, तो इस वर्कर ये इधर डायरेक्ट मार देते हैं इधर से। तो इस तरीका से हमको यूज नहीं करना चाहिए, ये सब विधि नहीं अपनानी चाहिए, शॉर्टकट, ठीक है, गैंगवे का प्रयोग करना चाहिए।
फिसलने वाली फर्श, खराब रोशनदार और अपर्याप्त स्थान इत्यादि दुर्घटनाओं का सक्रिय कारण हो सकते हैं। बहुत सारा ज़्यादा फर्श पर भी मान लीजिए तेल गिर गया है तो फिसलेगा पैर, फिसलेगा तो हो सकता है कि आप फिसल गए और चोट लग गया सिर में, ठीक है। फिर और रोशनदार, मान लीजिए लाइटिंग प्रॉपर नहीं है, आप वर्क कर रहे हैं मशीन पर, लाइटिंग प्रॉपर नहीं है, आपको दिखाई प्रॉपर नहीं दे रहा है, तो फिर भी दुर्घटना हो सकती है, ठीक है। तो ये सब था मशीन safety, पर्सनल safety और वर्कशॉप safety. अब आगे देखते हैं, नेक्स्ट हमारा स्लाइड क्या है, general safety precaution. General safety precaution में क्या है, उपयुक्त एवं संरक्षित कपड़ों को ही पहने। उपयुक्त जो वहां उसके लिए उपयोग, मतलब जैसे ढीला ढककर कपड़ा ना पहने। कितने लोग झनाने के लिए एकदम पूरा टाइट ही फिटिंग पे एकदम पहन लेते हैं, तो वो भी आपको दुर्घटना कर सकता है। उस तरीका से आप पूरा फ्री नहीं रहते हैं। कंफर्टेबल कपड़ा पहने, ठीक है ना, ज्यादा ढीला भी नहीं, ज्यादा टाइट भी नहीं, कंफर्टेबल, सुरक्षित। वर्कशॉप में आपस में मजाक या मूर्खतापूर्ण आचरण न करें। कितने लोग लड़के रहते हैं आपस में मजाक करना स्टार्ट कर देते हैं, वो मजाक करते करते हो सकता है, ठीक है ना, वो उसको ढके धक्का दे दे, वो उसको धक्का दे दे, ठीक है ना। इससे क्या होगा कि आगे वाला बंदा मशीन चला रहा है तो वो मशीन में पड़ जाए, ठीक है, कोई बंदा किसी को धक्का दे देता है, ठीक है, तो आगे वाला मशीन में वो टकराए और हो सकता है दुर्घटना हो जाए। तो ये सब, ये सब मतलब आचरण नहीं रखना चाहिए वर्कशॉप में। केवल उसी समाज के लिए साथ कार्य करें जिसके लिए आप अधिकृत हैं। मान लीजिए आप फिटर हैं, किसी कंपनी में आप फिटर के चयन पर गए हैं, तो फिटर वाला ही लाइन में काम करें। आपको इलेक्ट्रीशियन का नॉलेज नहीं है, आप लगते हैं इलेक्ट्रीशियन वाला भी काम करने, तो इससे क्या होगा, दुर्घटना होना ही है। आपको नॉलेज है नहीं, जिस सांप का मंत्र पता नहीं और सांप के भील में हाथ डालिएगा तो, तो घटना तो करेगा ही। ठीक उसी प्रकार यहाँ भी यदि आप फिटर हैं, इलेक्ट्रीशियन वाला वर्क करने जाइएगा तो दुर्घटना होना ही है। तो आप जिस केवल उसी साथ समाज के साथ कार्य करें जिसके लिए आप अधिकृत हैं, जिसके लिए आप चुने गए हैं, ठीक है। आगे आगे समझते हैं, सुरक्षित कार्यों के लिए समय समय पर टूल्स की चेकअप। सुरक्षित कार्यों के लिए समय समय पर हम अपना टूल्स चेकअप करते रहेंगे, ठीक है। और इंस्पेक्शन करते रहते हैं। इंस्पेक्शन मतलब जो खराब है उसको हटाकर नया चीज वहां लगा देना। कोई मान लीजिए हमारा टूल पार्ट ही है, कोई मशीन ही है, उसको समय समय पर चेकअप करते रहें। कोई चीज हमारा नट ही खराब हो गया, ढीला हो गया, तो उसको हटाएंगे और नया नट लगाएंगे, जिसको हम क्या कहते हैं, छटाई मतलब इंस्पेक्शन करते हैं। जो कोई वहां चीज आपको अपडेट करना है तो अपडेट भी कीजिए, ये चीज।
अगला समझते हैं, अपने हाथों या बॉडी से मशीन को रोकने की कोशिश ना करें। कितने कितने ऐसे महारथी होते हैं लोग, लगते हैं जो चक्की नाचता है ना पुल्ली, उसको हाथ से लगते हैं लोग, कोशिश करते हैं लोग रोकने के लिए। हाथ से रोकने की कभी कोशिश नहीं करना चाहिए, मशीन से खिलवाड़ नहीं, ठीक है ना, हाथ से रोकने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। यदि कोई मशीन चल रही है तो उसमें तेल या तेल न डालना, डाले उसे साफ न करे। चलते समय में तेल नहीं डालना चाहिए और ना ही उसे साफ करे तथा उसे एडजस्ट या रिपेयर ना करे। कितने लोग उसी को लगते हैं खसकाने और उसके जगह पर मतलब इधर उधर लगते हैं करने, तो ये सब चीज नहीं करना चाहिए। किसी भी उपकरण में विद्युत सप्लाई देने से पूर्व सुनिश्चित कर लेना चाहिए कि वह पूर्ण रूप से ठीक है और सप्लाई देने योग्य है तथा पूर्ण रूप से अर्थ है, ठीक है। कहीं भी आप मान लीजिए बिजली सप्लाई कर रहे हैं तो आप पूर्ण रूप से देख लीजिए कि सुनिश्चित कर लेना चाहिए कि पूर्ण रूप से ठीक है वो, कहीं दिक्कत नहीं है, कहीं फॉल्ट नहीं है, सप्लाई देने योग्य है, ठीक है ना। इस तरीका से तब हम उस विद्युत मतलब उस लाइन में हम सप्लाई देंगे, ठीक है ना, तब उस उपकरण में हम विद्युत सप्लाई देंगे। क्लियर। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, Accident क्या है। अनजाने में होने वाली घटना क्या कहलाती है? अनजाने में होने वाली घटना दुर्घटना। हम नहीं जानते हैं कि मेरे साथ आगे क्या होने वाला और घटना कोई घट जाए तो हम उसको क्या कहते हैं, दुर्घटना। जैसे हाई हाई जैसे ये नहीं जानता था कि इसका पैर आकर इसमें फंस जाएगा, ठीक है ना, तो अब इसका ये पैर फंस गया तो ये क्या हो गया, इसके साथ दुर्घटना हो गया। जैसे देखिए डॉक्टर साहिबा इसको ठीक कर रही है, इसके साथ दुर्घटना घट गया है, ठीक है ना। जैसे ये बेचारा नहीं जानता था कि ये फर्श पर हम पैर रखेंगे तो एक बार फिसलेगा, हम गिर जाएँगे, और इसके साथ क्या हो गया, दुर्घटना हो गया। और देखिए जैसे यही देखिए, यही बेचारू गिर गए हैं, इनके साथ दुर्घटना हो गया है। तो दुर्घटना एक बिना योजना वाली नियंत्रण न होने वाली घटना है, और ये योजना बनाकर योजना बनाकर इसको नियंत्रण नहीं कर सके, क्योंकि आप इसको योजना बनाकर आपके साथ ये नहीं होती है, क्योंकि दुर्घटना एक बिना योजना वाली नियंत्रण न होने वाली घटना है, ये नियंत्रण न होने वाली घटना है जिससे किसी वस्तु या जिससे किसी वस्तु पदार्थ या व्यक्ति की क्रिया तथा प्रतिक्रिया के कारण व्यक्तिगत चोट अथवा उसकी संभावनाएँ रहती है। अनचाहे होने वाली घटना क्या कहलाता है, दुर्घटना। बिना योजना वाली घटना दुर्घटना कहलाता है, ठीक है। इसके और भी कारण हो सकते हैं दुर्घटनाओं के कारण, तकनीकी कारण, टेक्निकल फॉल्ट भी होता है तो हमारा दुर्घटना होता है।
जैसे मशीनों की खराबी, खराब रख रख रखाव, मशीन का खराब रख रखाव है तो दुर्घटना हो जाएगा, मशीन खराब है तो दुर्घटना हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल हमारा बाइक खराब है, मान लीजिए हम चल रहे हैं, ब्रेक ही नहीं है हमारे बाइक में, तो दुर्घटना हो जाएगा, ठीक है। तो खराब रख रखाव, मशीनों की उचित घेराबंदी का अभाव, पूरा जगह नहीं है, एकदम भीड़ भाड़ है, अति भीड़ भाड़ इत्यादि कारणों के कामगार दुर्घटनाग्रस्त हो जाते हैं। कोई मशीन लगा है, उसके बीच में जगह प्रॉपर नहीं है तो वहां दुर्घटना होना ही है। व्यक्तिगत पर्सनल कॉजेस भी होते हैं। अनुचित भर्ती, मतलब मान लीजिए कोई लड़का फिटर से किया और उसको इलेक्ट्रिशियन वाला वर्क करा रहे हैं, इलेक्ट्रिशियन वाला वर्क, वो पढ़ाई किया है फिटर का, इलेक्ट्रिशियन वाला वर्क करा रहे हैं, तो भी घटना घटेगा, ठीक है, ठीक है। दो, दो, तो अनुचित भर्ती, स्थानांतरण में असावधानी, एक दूसरे से एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसफर कर रहे हैं तो वहाँ उसमें सावधानियां नहीं बरत रहे हैं तो दुर्घटना हो जाएगा। अपर्याप्त इत्यादि दुर्घटनाओं के सक्रिय कारण है। अब मनोवैज्ञानिक साइकोलॉजी कारण, ठीक है, दुर्घटना मनोवैज्ञानिक कारणों में से भी होती है, जिससे कामगारों का मनोबल ऊंच न होना, जैसे कोई वर्कर का मनोबल ऊंच ही नहीं है, मन ही नहीं कर रहा है उसको करने के लिए और हम जबरदस्ती काम करा रहे हैं तो दुर्घटना हो सकता है। या फिर अब उसके घर कुछ टेंशन चल रहा है, साइक, ठीक है ना, उसके घर कुछ टेंशन टेंशन चल रहा है, वो काम करने मतलब उसका माइंडली एब्सेंट रह रहा है और आ रहा है काम करने, ठीक है, मशीन पर, हो सकता है वो दुर्घटना उसके साथ हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब हमारा दुर्घटनाओं का और भी कारण थे। नेक्स्ट समझते हैं अदर कॉज ऑफ Accident. रुचि का अभाव, रुचि का अभाव, मान लीजिए कोई लैक ऑफ इंटरेस्ट, कोई चीज में इंटरेस्ट किसी को नहीं है और उससे जबरदस्ती कराएंगे तो दुर्घटना हो जाएगा। उत्सुकता, ज्यादा हम एक्साइटेड भी हो जाते हैं कोई काम करने के लिए तो दुर्घटना हो जाता है, ठीक है ना। अनुशासन की अनुपस्थिति, एब्सेंस ऑफ डिसिप्लिन, हम डिसिप्लिन हीन हो जाएंगे, सर कह रहे हैं कुछ और, हम कर रहे हैं कुछ और, ठीक है ना, डिसिप्लिन होने उसमें मारा मारी करने लगे, ढेकला ढेकली करने लगे तो भी दुर्घटना हो सकता है, ठीक है। आत्मविश्वास की अधिकतम, ओवर कॉन्फिडेंस, ज्यादा आत्मविश्वास हो जाएगा ना, ओवर कॉन्फिडेंस, बट ये तो हमसे बन जाएगा, एकदम हो ही जाएगा, तो दुर्घटना हो सकता है। ओवर कॉन्फिडेंस कोई भी चीज होता है तो दुर्घटना हो सकता है, ठीक है। कार्यों की गलत विधि, कार्यों की गलत विधि, रॉन्ग मेथड ऑफ वर्क, ठीक है ना। मान लीजिए, मान लीजिए अब गाड़ी हमको प्रॉपर चलाना है हैंडल पकड़ कर और हैंडल हम छोड़कर चला रहे हैं, तो गलत हम काम कर रहे हैं ना, गलत काम कर रहे हैं तो, तो घटना होना ही है, ठीक है। जल्दबाजी, कोई चीज हम जल्दबाजी करते हैं तो भी दुर्घटना हो सकती है। गलत पोशाक, वही अभी बताएं, मान लीजिए कोई गलत पोशाक, टाई वाई लगा लिए, ठीक है ना, और चल दिए काम करने, तो भाई मशीन चलाना है, मशीन में टाई फंसेगा, गिरोगे मरोगे, ठीक है।
मशीनों की स्थिति, मशीनों की स्थिति पर भी डिपेंड करता है दुर्घटना। मशीन की स्थिति खराब है और उसको ज़बरदस्ती हम चला रहे हैं तो दुर्घटना हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, प्राथमिक चिकित्सा जो है इसको हम लेक्चर टू में कवर करेंगे। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे आपको लेक्चर टू में। जय हिंद।